अगर आप नहीं चाहते कि आपके कंक्रीट के साथ कुछ ऐसा हो तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। दोस्तों, आज के वीडियो में हम ऐसी चीज देखेंगे जिसके लिए आपको ज्यादा खर्च करने की जरूरत नहीं पड़ती, पर जिससे कि आपका घर बहुत ही ज्यादा मजबूत हो जाता है। चाहे आप कितने भी अच्छे क्वालिटी का सीमेंट इस्तेमाल करें या फिर मटेरियल इस्तेमाल करें, पर इस चीज को अगर आप नहीं करेंगे तो इतने अच्छे मटेरियल का भी कोई फायदा नहीं होगा। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूं क्यूरिंग की, यानी कि अगर आपका कंक्रीट है, ब्रिक वर्क है या फिर प्लास्टर है, आप उसे अगर सही तरीके से पानी नहीं देंगे, ऐसे वक्त में आगे चल के उसकी मजबूती पे बहुत ज्यादा इफेक्ट हो सकता है, जिसकी वजह से आपका काम जो है वो खराब हो सकता है। तो इससे बचने के लिए आपका घर का जो काम होता है उसे आपको अच्छे तरीके से पानी देना चाहिए। तो आपको घर के कौन से पार्ट को कितने दिन तक पानी देना चाहिए ये हम आज के वीडियो में जानेंगे। जैसे कि आपको पता होगा, सीमेंट का पानी के साथ जब संपर्क आता है तो उसे हम कहते हैं हीट ऑफ हाइड्रेशन, जिससे कि अच्छी खासी गर्मी जो है वो रिलीज हो जाती है। और पानी जो है बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है कंक्रीट की स्ट्रेंथ गेन करने में। तो इस वजह से हमें पानी को बिल्कुल भी अवॉइड नहीं करना है। उससे पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक जरूर कीजिए। सबसे पहले हम बात करते हैं ब्रिक वर्क, यानी कि आपकी ईंटों की चिनाई होती है, उसे आपको कितने दिन तक पानी देना चाहिए। जनरल थंब रूल की अगर हम बात करेंगे तो सात से लेकर दस दिन तक आपको ब्रिक वर्क को पानी देना चाहिए। पर मैं आपको ये रेकमेंड करूंगा कि आप कम से कम आपका जो ईंटों का काम होगा उसे आपको दस दिन तक पानी देना चाहिए, जिससे कि अच्छा खासा पानी उस ब्रिक वर्क को मिल पाए। अगर बरसात का और ठंड का सीजन है तो दो वक्त आप पानी दे सकते हैं, पर जब बात आती है धूप के सीजन की, ऐसे वक्त में आपको ईंटों के काम को तीन वक्त तक पानी मारना अच्छा रहेगा। अब बात करते हैं दूसरे इंपॉर्टेंट पार्ट की, जो कि आ जाता है प्लास्टर के बारे में। और प्लास्टर के बाद आपको बिल्कुल भी नहीं भूलना है कि कंक्रीट को आपको कितने दिन तक पानी देना है, क्योंकि पूरे घर का लोड आपके कंक्रीट पे होता है। तो प्लास्टर का भी आपके ब्रिक वर्क की तरह ही है, आपको जो प्लास्टर है उसे आपको सात से लेकर दस दिन तक थंब रूल के अनुसार पानी देना चाहिए। पर कम से कम अगर आप प्लास्टर को दस दिन तक पानी देते हैं तो इससे इससे आपके प्लास्टर की स्ट्रेंथ मेंटेन रहने में मदद मिलेगी। जब हम ब्रिक वर्क को पानी मारते हैं तो ईंटें अपने अंदर पानी को खींच लेती है और थोड़ा थोड़ा करके वो जो मसाला होता है उसे पानी देती रहती है। पर प्लास्टर जो होता है उसके ऊपर जब हम पानी मारते हैं तो वो पानी जो है वो नीचे बह के आ जाता है। इस वजह से दस दिन तक अगर आप पानी मारेंगे अच्छे से तो इससे आपका प्लास्टर मजबूत होने में बहुत ज्यादा मदद मिलेगी। तो दोस्तों, ये तो हो गई प्लास्टर और ब्रिक वर्क की बात। अब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट की, जो कि आ जाता है आपका कंक्रीट। अब कंक्रीट में अच्छे खासा सीमेंट का इस्तेमाल होता है, तो इस वजह से कंक्रीट के लिए रिकमेंड किया जाता है कि आपको दस से लेकर पंद्रह दिन तक पानी देना चाहिए। पर कंक्रीट हम अलग अलग चीजों के लिए इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि फुटिंग के लिए आपका कॉलम होता है, आपका स्लैब होता है, इन चीजों के लिए। अब हम एक एक चीज को समझेंगे कि आपकी फुटिंग होगा, आपका स्लैब होगा, आपका बीम, कॉलम, इन चीजों को आपको कैसे पानी देना है। पहले तो बात करते हैं आपके फुटिंग की। तो फुटिंग जो होती है जमीन के अंदर होती है, हम उसे पहले तो पानी देते हैं, उसके बाद में हमें गड्ढों को ढकना पड़ता है मिट्टी से। ऐसे वक्त में आप उस आजू बाजू की मिट्टी को गीला करके रख सकते हैं, जिससे कि आपकी फुटिंग को प्रॉपर तरीके से पानी मिल पाए। यहाँ पर अक्सर ही लोग जब मिट्टी डाल देते हैं गड्ढों के अंदर, उसके बाद पानी देना बंद कर देते हैं। तो आपको ये गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है। आपको उस गड्ढे को बार बार पानी देके गीला करना है, जिससे कि आपके अंदरूनी कंक्रीट को अच्छे से पानी मिल पाए। अब बात करते हैं आपके घर के कॉलम्स की। देखिए, कॉलम ऐसा पार्ट होता है जो कि अक्सर ही निगलेक्ट किया जाता है। आपको जैसे कि आपको पता होगा, पानी की जब हम कॉलम के ऊपर पानी मारते हैं तो वो जल्दी बह के नीचे आ जाता है। तो इस वजह से आप ये गनी बैग मेथड जो है इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये जो बोरे होते हैं इन्हें अगर आप लपेट लेते हैं, ऐसे वक्त में अच्छा खासा मॉइस्चर मेंटेन रहने में वहां पर कॉलम को मदद मिलेगी। याद रखिए, आपके कॉलम के ऊपर आपके पूरे घर का लोड होता है, तो इस वजह से इसे आपको बिल्कुल भी अवॉइड नहीं करना है। अब बात करते हैं स्लैब की। तो इसके ऊपर हमने एक सेपरेट वीडियो बना के रखा है, पर फिर भी मैं आपको बता देता हूं कि अच्छा खासा पानी जो है आप स्लैब को दे सकते हो। इसके लिए जरूरत होगी आपको पॉन्डिंग मेथड की। जैसा कि आप अगले वीडियो में देख रहे हो, कुछ इस हिसाब से आपको स्लैब के ऊपर पॉन्डिंग कर लेनी है और उसके ऊपर आपको अच्छे से पानी भर के रखना है। ये पानी आप 10 से लेके 15 दिन तक भर के रख सकते हो। अब अक्सर ही लोग ऊपर का काम शुरू करने में जल्दबाजी करते हैं, ऐसे वक्त में इन पॉन्डिंग को वो लोग तोड़ देते हैं, जिससे कि वहां पर प्रॉपर तरीके से क्यूरिंग नहीं हो पाता है। तो याद रखिए, 10 दिन तक आपको इसके अंदर अच्छे से पानी भर के रखना है। पॉसिबल हो सकता है तो 15 दिन तक भरेंगे तो भी अच्छी बात होती है। तो दोस्तों, जैसे कि हमने इस वीडियो में देखा कि एक प्रॉपर मेथड क्या होती है क्यूरिंग करने की, और ये चीज जरूर ध्यान में रखिए, जब भी आप प्लास्टर के ऊपर पानी मारते हैं या फिर आपका जो ब्रिक वर्क होता है उसके ऊपर पानी मारते हैं, तो आपको दूर से निशाना नहीं साध लेना है, एक अच्छी तरीके से पानी देना है जिससे कि आपका पूरा प्लास्टर हो या फिर ब्रिक वर्क हो वो अच्छे से गीला हो पाए। ऐसा नहीं कि बहुत ज्यादा जल्दबाजी करेंगे तो इसका कोई फायदा नहीं होगा। अगर आप इन बातों का ध्यान रखोगे तो डेफिनेटली आगे चल के आपका जो काम है वो बहुत ही मजबूत बनेगा, सालों साल तक उसे कुछ भी नहीं होगा। और पानी मारने के लिए आपको बहुत ज्यादा ख-, पैसे भी खर्च करने की जरूरत नहीं पड़ती है दोस्तों। तो मैं आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपके कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो जरूर इसे लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मैं मिलूंगा आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।